अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ बच्चों के लिए बहुत ही स्पेशल रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये है किड्स Tikka Baryani और बहुत ही मज़े की है और बच्चों के हवाले से बहुत ही टेस्टी बनी थी। चलें जी, आए जल्दी से हम इसके रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने लेग जो है चिकन लेग्स लिए हैं, ड्रम स्टिक्स, ठीक है। ये ऑलमोस्ट नौ से दस के दरमियान है और इसमें मैं जो हूँ वो एक टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ मैरिनेशन के लिए। सबसे पहले हम इसकी मैरिनेशन करेंगे चिकन की और थ्री टेबल स्पून जो है वो मेरा टिक्का मसाला है, ठीक है। और एक टेबल स्पून जो है वो यहाँ पे मैंने विनेगर यूज़ किया है। आपने ये और साथ में जो है वो सोया सॉस मैंने यूज़ की है एक टेबल स्पून। ये सारी चीज़ें डाल के आपने चिकन को अच्छे तरीके से मैरिनेट कर लेना है। चिकन को मैरिनेशन करने के करके आप एटलीस्ट एक घंटे के लिए लाजमी रखिएगा। अगर ज़्यादा टाइम के लिए रख सकते हुए पॉसिबल हुआ तो ज़्यादा टाइम के लिए रख दीजिएगा, ठीक है। मैंने एक घंटे के लिए इसको मैरिनेट करके रख दिया था और चिकन को मैंने कट्स भी लगाए थे। कट्स लगा के फिर मैरिनेशन की जाए तो आपका जो चिकन है वो अंदर तक मैरिनेट हो जाता है। उसके बाद मैंने चिकन को जो है वो ग्रिल कर लिया था अपने ग्रिल पैन में। ग्रिल पैन को तो हल्का सा ग्रीस किया था ऑयल से और उसके बाद मैंने जो है वो इस चिकन को ग्रिल कर लिया है उसके ऊपर, ठीक है। और बिल्कुल लो फ्लेम पे आपने उसको ग्रिल करना है क्योंकि मैंने इसको कुक बिल्कुल भी नहीं किया हुआ है, बिल्कुल कच्चा है ये, ठीक है। इसको आपने बिल्कुल इसी फॉर्म में जो है ना वो ग्रिल करना है और इसी लो फ्लेम के अंदर ही ये चिकन आपका कुक हो जाएगा। ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है और मैंने अब इसकी साइड चेंज की है और ये बिल्कुल अंदर तक टेंडर हो गया था। बहुत इजीली जो है ये कुक हो जाएगा ग्रिल के ऊपर, ग्रिल पैन के ऊपर। जस्ट आपने जो है वो इसकी फ्लेम बहुत लो रखनी है ताकि लो फ्लेम पे ये इजीली जो है ना वो कुक हो जाए अंदर तक। अब आ जाएं जी चावलों की तरफ। चावलों के लिए जी मैंने यहाँ पे एक प्याज ली है और एक प्याज को मैं लाइट ब्राउन सा फ्राई कर लूँगी। इसको हल्का सा फ्राई करना है आपने प्याज को टिल जब तक प्याज का कलर जो है वो चेंज हो जाए, ठीक है। प्याज का जैसे ही कलर चेंज होगा, यहाँ पे मैंने एक टमाटर लिया है और हाफ टी हाफ टेबल स्पून जो है वो लहसुन का पेस्ट लिया है और जो प्याज मैंने फ्राई किया है उसको मैंने ग्राइंडर के अंदर डाल के तो उसको मैंने ग्राइंड कर लिया, ठीक है। क्योंकि साबुत मसाले बच्चे नहीं खाते हैं इसलिए मैंने जो है वो उसके अंदर ही ग्राइंड कर लिया है। उसके बाद आपने इसके अंदर नमक ऐड करना है। नमक आप चावलों के अकॉर्डिंगली ऐड कर ले। मैंने दो टेबल स्पून इसमें नमक ऐड किया है। करी पत्ता है, दस से बारह साबुत काली मिर्चें हैं, चार से पाँच लौंग हैं, बड़ी इलायची, दालचीनी है और अदरक जुलियन कटिंग में। अदरक जुलियन कटेड करके लाजमी डालिएगा इसमें क्योंकि उससे चावलों में बड़ा अच्छा अरोमा आता है, बड़ा अच्छा टेस्ट आता है उसमें, ठीक है। ये तमाम इंग्रेडिएंट्स जो है वो आपने इस मसाले के अंदर शामिल कर देने हैं।
और उसके बाद उसकी भुनाई कर देनी है। दूसरी तरफ मैंने कोयला रखा हुआ है और साथ मेरा चिकन भी ग्रिल हो रहा है। यहाँ पे मैंने इसके अंदर चावल डाल दिए। सॉरी वो क्लिप मिस हो गया, मुझे पता नहीं चला, कैमरा मेरा बंद हो गया था। तो यहाँ पे मैंने चावल डाल के और ज़रदा रंग डाल के इसको दम पे लगा दिया, ठीक है। जैसे वो पानी खुश्क होगा, I think वो मैटर वो तो पैटर्न सारों को ही पता होगा, तो इस वजह से सो सॉरी वो क्लिप मेरे से मिस हो गया। अच्छा जी, चावलों को दम पे रखने के बाद मैंने इसको कोयले की स्मोक दी है, ठीक है। तो आपने भी इसको कोयले की स्मोक देनी है, ब्रेड का स्लाइस ऊपर रख के, तो उसके ऊपर मैंने जो है वो कोयला रखा और उसके ऊपर ऑयल थोड़ा सा डाल देना, तो उससे ये है कि उसकी स्मोक चावलों में आ जाएगी। आप चाहें तो चिकन में भी दे सकते हैं, मैंने चिकन में नहीं दिए, मैंने जिस चावलों में दिए उसी से उसके ऊपर भी आ गई थी। उसके बाद चावलों के ऊपर ही आपने चाहे तो चिकन भी रख लें, ठीक है, चाहे तो सेपरेटली सर्व कर लें। ये है जी मेरे चावलों की फाइनल लुक। ये है टिक्का स्पेशल किड्स Baryani और ये इसकी फ़ाइनल लुक है। उम्मीद है आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। मुझे दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत ढेर सारा ख्याल रखिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ मेरे चैनल को शेयर करें। अपना बहुत बहुत सारा ध्यान रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।